दोस्तों नमस्कार, Desi Ayurved में आपका स्वागत है। अगर हमारा वीडियो आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन की घंटी को दबाना, लाइक करना। दोस्तों आज हम एक ऐसे पौधे का दीदार करा रहे हैं। भारत के सभी प्रांतों में खेत खलिहानों, झाड़ी, खंडहर सड़कों के किनारे गंदी ज़मीन में उत्पन्न होती है। यह छुप जात की वनस्पति है। अनेक शाखाओं से युक्त सघन होती है। इसके पत्ते, फल सभी पर कांटे होते हैं। देख लीजिए, पहचान लीजिए। डंडी और पत्तों को तोड़ने से पीला दूध निकलता है। दोस्तों ये देख लीजिए, ये पीला पीला दूध निकल रहा है। देख लीजिए, अच्छी तरीके से पहचान लीजिए। फूल कटेल कटेरी नुमा पीले रंग के होते हैं, खुले मुंह के होते हैं। फल लंबे तथा गोल, उनमें राई की तरह काले रंग के बीज होते हैं। इसकी जड़ को का नाम चोक है। देख लीजिए दोस्तों, इसे चोक कहते हैं। इसमें अनेक नामों से जाने जाते हैं। हिंदी में सत्यनाशी, भड़भाड़, दरुणी, ब्रह्मदंडू, कटियारी अनेक भाषाओं में अनेक नाम से जाने जाते हैं। आप किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट करके बताएं। आयुर्वेद के अनुसार इसके गुण, यह विरेचक, रसायन, कुष्ठघ्न, क्रीम तथा इसका प्रयोग फिरंग, उपदंश, सुजाक, कुष्ठ, चर्म रोग, नेत्र विकारों में किया जाता है। बीजों के तेल की मात्रा 30 बूंद, बीज चूर्ण 2 से 4 ग्राम, दूध 1 से 2 मिलीग्राम, मूल 2 से 4 ग्राम। इसके सेवन काल में यदि रेचन या वामन हो तो मात्रा कम कर देनी चाहिए। जैसे जैसे सहन होने लगे वैसे वैसे मात्रा बढ़ाकर चूर्ण, सॉरी दोस्तों, मात्रा बढ़ाकर पूर्ण कर लेना चाहिए चाहिए। सदैव ध्यान रखें कि यह एक क्षीण औषधि है, इसलिए इसका अल्प मात्रा में सेवन करें। अधिक मात्रा में इसका प्रयोग करने से शरीर में दाह, तिसा और चित्त में व्याकुलता उत्पन्न हो जाती है।
प्रयोग, इसके बीजों का तेल कुष्ठ एवं त्वचा रोग में लाभदायक है। यह तीस बूंद की मात्रा में शकरा के साथ दिया जाता है। इसके बीजों का तेल कुष्ठ, दांत, विसर्प, पीड़ा एवं दाह युक्त चर्म विकारों में इसका तेल लगाया जाता है, जिससे शांति मिलती है। इसके पीले दूध को नेत्रों में लगाने से आंखें उठ गई हो तो आराम मिलता है। मलेरिया व विषम ज्वर में इसके दूध को नींबू के रस में घोंट कर पिलाते हैं। बिच्छू के दंश में इसकी ताजी जड़ को पीस कर लगाने से बिच्छू दंश का विष खत्म हो जाता है। कुष्ठ सफ़ेद दाग में इसके रस को 10 मिलीग्राम की मात्रा में 40 दिन तक रोज सुबह शाम दूध के साथ पिलाने से लाभ मिलता है। यह रसायन एवं बलकारक है, फिरंग रोग में भी लाभदायक है। सत्यनाशी का रस बर्रे, कनखजूरा, ततैया आदि के काटे हुए स्थान पर लगाने से अत्यधिक लाभ होता है। सत्यनाशी मूल का चूर्ण तीन से छः ग्राम तक काली मिर्च के साथ जल में घोंट कर कपड़े में ठंडाई की भांति छान कर छः ग्राम शुद्ध घी एवं दस ग्राम मधु मिलाकर चालीस दिन तक लगातार पीने से समस्त प्रकार के रक्त विकार निश्चय ही नष्ट हो जाते हैं। सहस्त्रों बार का परीक्षित परीक्षित योग है। आज की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्कार, Desi Ayurved.